हेलो डियर स्टूडेंट्स, तो लंच करके सभी लोग आ गए हैं। चलिए वेरी गुड। क्या समोसा खा के आए हैं? अच्छा, आप लिट्टी खा के आए हैं। चलिए तो उसका reflection भी देख ही लेते हैं। क्या अभी अब तक हम लोग reflection शुरू नहीं किए थे और पिछला चैप्टर में Reflection of Light लिखे हुए थे, इसीलिए तो उल्टा लिखे थे। Reflection वहां नहीं पढ़ाएं, सिर्फ आपको light पढ़ाएं। अब आपको पढ़ाएंगे Reflection of Light क्या होता है, है ना। क्यों पढ़ाएंगे? क्योंकि आप लोग समोसे पकौड़े खा करके आए हैं, तो बैठिएगा जमकर और पढ़िएगा मन लगा करके Reflection of Light. तो चलिए, हाँ, आज का हमारा class शुरू हो रहा है Reflection of Light. तो light तो आप लोग समझ गए कि क्या है, समझ गए क्या हो, तो दिन रात लाइटें देख रहे हैं, लाइटें में सब काम ही हो रहा है ना। तो जब भी कोई सरफेस पर कोई light जब फॉल करता है, कोई भी सरफेस हो, जैसे यह सरफेस है और ये सरफेस को हम इस तरह से बना रहे हैं, है ना, माने पॉलिश्ड सरफेस इसे कहते हैं। पॉलिश्ड सरफेस इस तरह से बनाया जाता है। अब इस पॉलिश्ड सरफेस पर जब भी कोई light पड़ेगा, है ना, light इस पर जब आएगी और फॉल करेगी, इसको कहते हैं light को इंसिडेंट करना, है ना। Light पड़ने को कहते हैं। जब light फॉल कर रहा है, फॉलिंग ऑफ light, क्या हो रहा है? फॉलिंग ऑफ light. क्या फॉलिंग ऑफ light नहीं, यहाँ light का एक रे, एक किरण खींच रहे हैं, नॉट नॉट light, एक रे, not beam of light, है ना। एक रे हम लोग यहाँ जब खींचते हैं तो ये जो इंसिडेंट हो रहा है, तो इस रे को हम लोग कहते हैं क्या? इंसिडेंट रे। क्या कहते हैं? इंसिडेंट रे। तो होता क्या है कि वो कुछ एंगल बना करके फिर पुनः इसी माहौल में लौट जाता है, ठीक है। जैसे कि आपका दीवार पर पड़ा, आपके प्रकाश जो है, light जो है, आपका जो mirror है, mirror पर आप देखते हैं तो light क्या होता है? रिफ्लेक्ट करता है। किसी भी ऑब्जेक्ट पर जो आप देख रहे हैं, किसी भी ऑब्जेक्ट को आप देख रहे हैं, तो किसके चलते? इस light के reflection के चलते ही, है ना। तो जब आपका light जो है वो जब पड़ता है किसी भी ऑब्जेक्ट पर, तो वो क्या होता है, एक प्लेन सरफेस पर जब पड़ रहा है तो वो क्या हो रहा है कि रिफ्लेक्ट हो रहा है इन सेम उसी मीडियम में, है ना, सेंट बैक, लौट गया उसी मीडियम में। तो जो लौटता है, जब रिफ्लेक्ट करने का जो लौटता है, है ना, बाउंस बैक किया, गेंद आप पटकते हैं तो बाउंस बैक करता है, ठीक उसी तरह से ये बाउंस बैक करता है, है ना। जितना एंगल में पटकिएगा वैसे ही वो बाउंस बैक करता है। तो सेम उसी तरह से ये बाउंस बैक करता है। तो ये बाउंस बैक जो किया है, इस रे को कहते हैं रिफ्लेक्टेड रे। क्या कहते हैं? रिफ्लेक्टेड रे। यानी दो तरह का रे हो गया, एक इंसिडेंट रे हो गया और दूसरा रिफ्लेक्टेड रे हो गया। तो कितना एंगल से ये इंसिडेंट हो रहा है और कितना एंगल से ये रिफ्लेक्ट हो रहा है, तो ये एंगल ऑफ इंसिडेंस जो देखते हैं ना, वो आपका इस सरफेस से नहीं काउंट करते हैं, ये वाला एंगल काउंट नहीं करते हैं, इस पर एक नॉर्मल लाइन खींचते हैं, ठीक है। ठीक इस प्लेन mirror जो है, यहाँ पर मैं प्लेन mirror लिया हूं, इस प्लेन mirror पर एक नॉर्मल लाइन खींचा। नॉर्मल लाइन कहने का अर्थ क्या है, ये एंगल जो है ये 90 डिग्री का एंगल होगा, ठीक है। 90 डिग्री एंगल पर जो लाइन खींचेंगे उसे कहते हैं नॉर्मल लाइन। क्लियर? तो नॉर्मल लाइन क्या होता है ये आप समझ गए, क्या होता है, ये जो सरफेस है इस सरफेस से जो हम लोग 90 डिग्री के एंगल पर जो लाइन खींच ड्रॉ किए उसे कहते हैं नॉर्मल लाइन। अब ये जो नॉर्मल लाइन है, इस नॉर्मल लाइन से ये जो रे हमारा इंसिडेंट किया इसका एंगल मेजर करते हैं, और ये एंगल जो मेजर किए ये हमारा हुआ एंगल ऑफ इंसिडेंस। इसे हम लोग कहते हैं क्या, इस एंगल को नाम दिए हैं एंगल ऑफ इंसिडेंस। क्लियर? और कितना एंगल से ये रिफ्लेक्ट किया है तो वो एंगल हमारा ये हुआ, ठीक है। नॉर्मल रे से देखते हैं, काउंट करते हैं, उसको लिखते थीटा आर, और इस एंगल को कहते हैं एंगल ऑफ reflection. क्या कहते हैं? एंगल ऑफ reflection. मोटा मोटी आपको समझ में आया है ना? तो यही चीज को अब हम लोग देख रहे हैं और पढ़ रहे हैं। तो जब भी कोई light फॉल करता है तो वो बैक कर जाता है, है ना। तो reflection of light क्या होता है, तो reflection of light को अब हम डिफाइन कर देते हैं। The process of sending back, the process of sending back, है ना, बैक सेंड हुआ था, समझ में आ रहा है अब आराम से, अब डिफिनीशन भी आप याद हो जाएगा आसानी से। The process of sending back the light rays, light rays which fall on the, which fall on the Surface of an, surface of an object, clear है, is called reflection of light, is called, उसे ही हम लोग कहते हैं क्या, Reflection of light. यही ना अभी हम लोग आपको समझाए थे, और उसी चीज को मैंने यहाँ वर्ड में लिख दिया। क्यों लिखा वर्ड में? क्योंकि Exam में वर्ड में ही लिखना पड़ता है, है ना। टेंथ class पास कर जाइए, और जब आप आईआईटी मेडिकल का कंपटीशन दीजिएगा ना, उस समय आपको ये सब लिखने का झमेला खत्म, टिक्का मारो हो गया, है ना, डॉक्टर बन जाओगे, इंजीनियर बन जाओगे। तो प्रोसेस ऑफ सेंडिंग बैक, लेकिन उसके लिए कॉन्सेप्ट जरूरी है। The process of sending back the light rays which fall on the surface of an object is called reflection of light. तो इसको रट्टा मार लेना है, सबको याद कर लेना है, क्या कि समझ में तो आ गया है। और जब ये reflection होता है ना, तो सरफेस जो होता है, जो सरफेस होता है वो दो तरह का होता है। एक हो गया ना क्या, पॉलिश्ड सरफेस, पूरा चिकना पॉलिश्ड है, है ना। और दूसरा क्या है, डल सरफेस। ओहो, डल माने रुखड़ा। तो पॉलिश्ड सरफेस का आप का एग्जाम्पल क्या है, एग्जाम्पल है ना mirror. और डल सरफेस का एग्जाम्पल क्या है, तो आपका टेबल ले लेते हैं, कोई भी ऑब्जेक्ट ले लेते हैं डल सरफेस। तो पॉलिश्ड सरफेस से क्या होगा, reflection ज्यादा होगा कि डल सरफेस से ज्यादा होगा, ये अब आप बताइए। Reflection ज्यादा बढ़िया से कहां होगा, पॉलिश सरफेस से, है ना। Polish surface reflect more, it reflects more, clear. इसीलिए तो mirror में अपना चेहरा देखते हैं, अपना चेहरा आप टेबल में थोड़ी देखते हैं। और इट रिफ्लेक्ट्स लेस, और ये कम रिफ्लेक्ट करता है तो हम उस टेबल में को देख लेते हैं कि ये टेबल है, है ना, ये हमारा वॉशिंग मशीन है, काहे कि कम रिफ्लेक्ट किया। और सबसे अच्छा कोई मेटल है जो रिफ्लेक्टर, तो सबसे अच्छा रिफ्लेक्टर्स ऑफ light कौन है ये बताइए हमारे को। रिफ्लेक्टर्स ऑफ light तो बहुत सारे हैं जो कि रिफ्लेक्ट करते हैं, और बेस्ट कौन है, बेस्ट की हमेशा चर्चा होती है, तो वो बेस्ट है हमारा चांदी, सिल्वर, है ना। Silver is the metal, is one of the best reflector of light, या बेस्ट रिफ्लेक्टर ऑफ light है कौन, तो सिल्वर। और जो हमारा प्लेन mirror बनता है वो कैसे बनता है, एक आपका समतल दर्पण के लिए एक प्लेन गिलास लिया गया, ग्लास देख रहे हैं ना, ग्लास, ग्लास जो आर पार दिखाई देता है ग्लास। अब उस ग्लास पर क्या किया जाता है, उसके एक सरफेस को कोटिंग किया जाता है एक तरफ, है ना, जिसको कि कहेंगे बैक, बैक को कोटिंग किया गया, क्या चीज से, सिल्वर से। काहे किया गया सिल्वर से, काहे कि वो बेस्ट है।
वो सबसे अच्छा है, है ना। तो हम क्या करेंगे, सिल्वर कोटिंग करवा दिए। इसको कहते हैं कि आज सिल्वर कोटिंग लिख देते हैं, सिल्वर कोटिंग करवाए। वाह, आपके घर में जो mirror है ना उसमें कौन सा कोटिंग है? सिल्वर कोटिंग। तो बड़ा बढ़िया mirror है। लेकिन सिल्वर तो बहुत महंगा ना है। सिल्वर जो है वो क्या है, एक कॉस्टली मेटल है, है ना। इसीलिए तो आपकी माँ जो है वो क्या करती है, पायल बना के पहनती है, काहे कि कॉस्टली है, जो महंगा है उसको पायल बना के पहन लेगी, है ना। तो इसके जगह पर विकल्प खोजा गया, तो वो विकल्प है एल्यूमिनियम। एल्यूमिनियम, एल्यूमिनियम भी जो है ये भी एक ऐसा मेटल है, यह भी बहुत बढ़िया रिफ्लेक्टर है, ये भी गुड है, गुड है, बेस्ट तो नहीं है लेकिन गुड, बहुत बढ़िया है, वेरी गुड है रिफ्लेक्टर। यह भी बहुत अच्छा रिफ्लेक्टर है। कौन आपका, कौन? एल्यूमिनियम है ना, ये गुड रिफ्लेक्टर है। तो सिल्वर के जगह एल्यूमिनियम उपयोग करें, काहे? काहे कि इट इज चीपर, ये तो सस्ता है, बहुत सस्ता है। इसका तो सब बर्तन में है, गरीब आदमी के जितना बर्तन होता है ना वो एल्यूमिनियम का होता है। तो कहा गया क्या कि चलो भाई अब सिल्वर हटाओ एल्यूमिनियम लगा दो, ये सस्ता रहेगा, वो पते नहीं चलेगा कि कौन सिल्वर है या कौन आपका एल्यूमिनियम है, पते नहीं चलेगा। ठीक है, तो क्या किया गया, सिल्वर के जगह पर अब एल्युमिनियम कोटिंग का उपयोग किया जाता है। पहले राजा महाराजा सब जो थे ना, या अभी भी जो धनाढ़ आदमी है जरा पास ढेर पैसा है, वो mirror जो उपयोग करता है ना वो सिल्वर कोटिंग वाला, महंगा महंगा है ना। तो कोई दिक्कत नहीं है, सिल्वर के जगह आप एल्युमिनियम कोटिंग का उपयोग कीजिए, सेम है, पता नहीं चलेगा। और इस सिल्वर कोटिंग के बाद या एल्युमिनियम कोटिंग के बाद यह कोटिंग जो है हमारा बचा रहे, है ना, तो इसको क्या किया जाता है, इसके ऊपर एक पतला सा रेड पेंट चढ़ा दिया जाता है। कैसा paint? Red paint. Red paint चढ़ा दिया जाता है ताकि हमारा कोटिंग जो है वो झरे नहीं, वो सटा हुआ रहे और हमारा mirror लंबा लंबा दिन चले। तो ये तो आपको समझ में आ गया कि mirror बनता कैसे है, क्लियर। तो प्लेन mirror को भी हम लोग डिफाइन कर सकते हैं, डिफाइन करना ही पड़ेगा, समझ में तो आ ही गया। A plane mirror is a, a plane mirror is a thin flat and, thin पतला होता है, फ्लैट चपटा होता है, and a smooth sheet of glass, एकदम चिकना रहेगा, a smooth sheet of glass, glass का पतला चपटा सीट होता है प्लेन mirror, है ना। Having a, having a क्या रहेगा इसके पास? Having a shining coating, shining coating होगा, एक इस पर शाइनिंग कोटिंग होगा। क्लियर? ऑफ कौन सा मेटल का? सिल्वर या एल्यूमिनियम, कोई भी ले ले, एल्यूमिनियम किसी भी मेटल का रह सकता है। ठीक है, सस्ता है तो एल्यूमिनियम, महँगा है तो सिल्वर। सिल्वर और aluminium metal on one side, दोनों साइड नहीं ना, एक साइड जो बैक साइड में, ऑन वन साइड। ठीक है, और द सिल्वर या aluminium coating is protected by a red paint. अब ये तो आप लोगों को समझ में आ गया कि प्लेन mirror क्या होता है। क्लियर, सिंपल। और प्लेन mirror का हम लोग को जब भी फोटो बनाना हो ना तो ऐसे करके बना लेते हैं आसानी से। This is the plane mirror, so simple. अब देखते हैं हम लोग a ray of light, ray of light, और एक होता है क्या, beam of light, beam of light. हम लोग जब study करेंगे ना तो कोई भी जो प्लेन mirror रहेगा उस प्लेन mirror पर हमेशा रे ऑफ light ही डालते हैं। क्लियर, रे ऑफ light डालते हैं। इंसिडेंट किया, रिफ्लेक्ट किया, इंसिडेंट किया, रिफ्लेक्ट किया। रे ऑफ light क्यों? क्योंकि ये straight line होता है एक सिंगल लाइन का। ठीक है, और बीम ऑफ light क्या होता है, टॉर्च से मारेंगे, कोई भी टॉर्च आप ले लीजिए और टॉर्च से जो light छोड़ा जा रहा है वो है आपका बीम ऑफ light. क्लियर हो गया? किसी रे ऑफ light क्या होता है और बीम ऑफ light क्या होता है। लिख सकते हैं a bundle of, bundle of light rays is called a beam of light, और a ray of light is the straight line, is the straight line. ये क्या होता है, एक straight line होता है आपका ray of light along which travels, along which travels. और इसका डायरेक्शन जो है वो हम एरो के द्वारा शो करते हैं, and its direction सोन बाई एरो, कि किधर से चल रहा है, कहाँ से वो रे ऑफ light आ रहा है। जैसे देखिए ये रे ऑफ light यहाँ से निकला, तो इसे हम इस तरह से दिखाते हैं कि ये light है जो इस light का सोर्स है जो यहाँ पर बैठा हुआ है, और जब यहाँ से रिफ्लेक्ट करेगा तो ये गया, तो ये बता रहे हैं इसका डायरेक्शन दिखाने के लिए हम इस तरह से एरो दे दिए, तो ये हम बता दिया कि इधर से आपको निकला है और ये आपका डायरेक्शन है। तो क्लियर, तो डायरेक्शन कैसे हम लोग शो कराते हैं ये भी आपको समझ में आ गया। तो Reflection of Light को हम पढ़ें, इसके लिए हमारे को कुछ चीज़ों का नॉलेज अच्छी तरह से होना चाहिए। क्या-क्या चीज़? सबसे पहले तो हमें ये मालूम होना चाहिए कि what is incident ray, incident ray क्या है। हमें लगता है कि आप सब लोग को समझ में आ गया है कि इंसिडेंट रे क्या है। दूसरा हमें समझना होगा कि रिफ्लेक्टेड रे क्या है, ये भी मैंने बताया है। तीसरा angle of incidence, angle of incidence. चौथा एंगल ऑफ reflection, और पांचवा पॉइंट ऑफ इंसिडेंस, और छठा नॉर्मल रे, है ना, नॉर्मल, जिसको कि नॉर्मल लाइन कहते हैं या नॉर्मल कहते हैं, सिंपल। क्लियर? तो रिफ्लेक्ट, ये जो हम लोग पढ़ने जा रहे हैं Reflection of Light, इसके लिए हमें ये छह चीजों का नॉलेज होना चाहिए। तो कैसे होता है देखिए, अब इनके बारे में एक बार मैं फिर से आपको बताता हूँ। ये हमारा mirror है, हमेशा आपको mirror ड्रॉ करना होगा तो इस तरह से ड्रॉ करेंगे। हमारा रे ऑफ light इंसिडेंट करेगा तो ये देखिए इंसिडेंट किया, क्लियर। तो इसे कहते हैं हम लोग क्या, इंसिडेंट रे। ये हो गया नंबर वन इंसिडेंट रे, क्लियर। और ये जिस पॉइंट पर जाके गिरा है, क्लियर, ये इस पॉइंट पर आकर के गिरा है, तो इसे कहते हैं पॉइंट ऑफ इंसिडेंस, नंबर पांच। नंबर पांच ये हो गया पॉइंट ऑफ इंसिडेंस, क्लियर, समझ में आ रहा है। और यही पॉइंट ऑफ इंसिडेंस से ये रिफ्लेक्ट किया, रिफ्लेक्ट किया तो ये हो गया हमारा क्या, रिफ्लेक्टेड रे, नंबर टू रिफ्लेक्टेड रे हो गया। और नॉर्मल, इसके बाद हम कौन सा लाइन खींचेंगे, नॉर्मल लाइन। नॉर्मल लाइन खींचते हैं, ये डॉट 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 के द्वारा खींचा, जो कि 90 डिग्री का एंगल यहां बनाएगा, है ना, इस प्लेन mirror से। तो ये क्या है हमारा नॉर्मल है। कितना नंबर है नॉर्मल, सिक्स नंबर है, नॉर्मल क्या होता है ये भी आपको समझ में आ गया। एंगल ऑफ इंसिडेंस क्या होता है, एंगल ऑफ इंसिडेंस जो होता है, ये जो हमारा इंसिडेंट रे है और नॉर्मल, नॉर्मल के बीच जो एंगल बन रहा है, इसे ही हम कहते हैं एंगल ऑफ इंसिडेंस। क्लियर? ये हो गया हमारा नंबर थ्री। और एंगल ऑफ reflection क्या है, जो ये हमारा रिफ्लेक्टेड रे है, ये जो नॉर्मल से जो एंगल बनाता है इसे कहते हैं एंगल ऑफ reflection. ये हो गया थीटा आर। क्लियर? ये भी हो गया। तो ये है हमारा Reflection of Light के लिए संबंधित टर्म। तो और यहां पर एक चीज सबसे मेन इंपॉर्टेंट चीज ये है कि angle I is equal to angle R होता है। तो ये हम आगे देखेंगे, law of reflection of light क्या कहता है उसे समझेंगे। तो चलिए हम लोग अब जरा डिफाइन करना शुरू करें इंसिडेंट रे को। सबसे पहले डिफाइन करते हैं incident ray. Incident ray, what is incident ray? तो the ray of light, simple लिख सकते हैं, the ray of light which, है ना, which falls on the mirror surface, on the mirror surface is called as incident ray. हो गया, दिस इज इंसिडेंट रे। अब आता है नेक्स्ट टॉपिक है point of incidence. What is point of incidence? Point of incidence. तो the point, the point at which the incident ray, which the incident ray falls on the mirror, falls on the mirror. Simple. ये हो गया हमारे को क्या, is called the point of incidence. Clear हो गया। ये हो गया हमारा इंसिडेंट रे और ये हो गया हमारा क्या, point of incidence. Number one and number two define कर दिए हम लोग। अब चलिए आगे को हम डिफाइन करते हैं। तो नेक्स्ट टॉपिक है हमारा क्या, रिफ्लेक्टेड रे। थर्ड है रिफ्लेक्टेड रे। रिफ्लेक्टेड रे, जब आप किसी को एक चाटा मारिएगा ना तो टपक करके मारेगा ही मारेगा। तो the ray of light, the ray of light which is sent back, which is sent back by the mirror, है ना, बाय द mirror, mirror के द्वारा जो फिर पीछे की तरफ बैक भेजा गया वही हमारा है रिफ्लेक्टेड रे। सभी लोग जान रहे हैं, मैंने पहले ही बता दिया है, अब सिर्फ वर्ड में लिख रहे हैं। नॉर्मल, अब नॉर्मल क्या है वो भी देख लेते हैं। The normal is a line at right angle, at right angle to the mirror surface, to the mirror surface. Clear? तो किसी का भी डिफिनीशन आएगा Exam में तो आप आसानी से लिख दीजिएगा। Mirror सरफेस कहां पर, at the point of incidence, at the point of incidence, point of incidence. सब कुछ समझ में आ रहा है। ये हमारा प्लेन mirror और प्लेन mirror पर एंगल, ये इंसिडेंट रे रहा, ये पॉइंट ऑफ इंसिडेंस रहा और ये रहा हमारा रिफ्लेक्टेड रे नंबर थ्री। और ये जो लाइन नॉर्मल खींच रहे हैं ये हो गया 90 डिग्री एंगल पर, this is number four normal. Clear? Number five, angle of incidence, angle of incidence ये क्या है? तो angle of incidence, it is the angle, यह एक एंगल है made by the incident ray, made by the incident ray, incident ray के द्वारा बनाया गया यह एंगल है। क्लियर? किसके द्वारा, किसके साथ? With the normal, with the normal, normal के साथ कहां पर? तो at the point of incidence. एक मिलन का बिंदु होगा जहां पर बना होगा और वो मिलन बिंदु कौन है? पॉइंट ऑफ इंसिडेंस। और किसके साथ बनाता है? तो नॉर्मल के साथ, एंगल ऑफ इंसिडेंस। ये दो चीज ध्यान देना है, है ना। नेक्स्ट सिक्स्थ पॉइंट है हमारा angle of reflection, angle of reflection.
तो सेम है, it is the angle made by the reflected ray. Incident के जगह पर हम क्या बोलेंगे, सिर्फ इंसिडेंट के जगह पर हम बोलेंगे रिफ्लेक्टेड रे, ठीक है ना, with the normal at the point of incidence. तो ये लिखने का जरूरत तो है नहीं, सिर्फ इंसिडेंट के जगह पर आप एक वर्ड लगा देंगे क्या, रिफ्लेक्टेड, और बोल देंगे it is the angle made by the reflected ray with the normal at the point of incidence. अब कैसे, देखिए सिंपल, ये हमारा प्लेन mirror, प्लेन mirror पर सबसे पहले खींच देते हैं पॉइंट ऑफ इंसिडेंस, क्लियर, ये ब्लू वाला। उसके बाद हम यहाँ डाल देते हैं एक नॉर्मल रे, ये हो गया नॉर्मल। अब एंगल ऑफ इंसिडेंस डालते हैं, एक रे खींचते हैं, ये रे इंसिडेंट किया इसलिए ये इंसिडेंट रे, और यहां से रिफ्लेक्ट करेगा, ये रिफ्लेक्ट किया, ये एंगल ऑफ इंसिडेंस हुआ एंगल आई, और ये रिफ्लेक्टेड रे हुआ angle R. Angle of incidence I है और एंगल ऑफ रिफ्लेक्टेड क्या हो गया आर, ठीक है। Angle I is equal to angle R, ये दोनों भाई है, दोनों भाई के घर में झगड़ा होगा तो बीच में दीवार खिंचाएगा, वह दीवार हमेशा नॉर्मल रहना चाहिए, है ना, तो दैट इज नॉर्मल। दो भाई के बीच में जब बंटवारा होता है तो उसके घर के बीच में सीधा एक लाइन बाउंड्री खिंचाता है, है ना, बीचों बीच फाड़ देगा एकदम 90 डिग्री एंगल पर। ये जो mirror है इसके mirror पर 90 डिग्री एंगल लेकर के बीचों बीच घर को फाड़ेगा, दैट इज नॉर्मल। और उसी नॉर्मल से एंगल है, एक तरफ आपका एक भाई, दूसरे छोर में नॉर्मल के दूसरा भाई, एक तरफ है आपका एंगल ऑफ इंसिडेंस तो दूसरी तरफ है एंगल ऑफ reflection. क्लियर। अब हम लोग देखते हैं law of reflection of light, ये पढ़ना है, law of reflection of light, reflection of light कितने होते हैं लॉ हैं? न्यूटन साहब के तो 3 लॉ हैं सर, अरे ये तो हम जानबे करते हैं, लेकिन reflection of light के कितने लॉ हैं? 2 लॉज, दो लॉज है, तो एल ए डब्ल्यू एस लॉज कर दे, दो लॉ है reflection of light के बस। और ये जो फॉलो होंगे, ये जो लॉ है जो किसके द्वारा फॉलो होंगे, तो फॉलोड बाय बोथ कौन कौन? प्लेन mirror एंड कॉनकेव और कॉन्वेक्स mirror. प्लेन mirror के द्वारा ये लॉ फॉलो होता है, और नहीं तो कॉनकेव mirror हम लोग पढ़ेंगे और फिर कॉन्वेक्स mirror पढ़ेंगे, इन सब के द्वारा फॉलो होगा, ठीक है, और कॉन्वेक्स mirror. क्लियर? तो कौन-कौन सा लॉ है वो भी तो बता दूँ अब मैं आप लोगों को। तो फर्स्ट लॉ, ठीक है, first law of reflection, first law of reflection लंबा चौड़ा है, हड़बड़ाइए नहीं, बड़ा सिंपल है। क्या है? The incident ray, the incident ray. दूसरा कौन सा रे हम आपको बताए हैं? रिफ्लेक्टेड रे, रिफ्लेक्टेड रे। और एगो दीवार है, है ना, वो कौन है? बंटवारा वाला दीवार एंड द नॉर्मल। क्लियर? क्या रहता है? Normal. All lie in the same plane, तीनों का तीनों एक ही प्लेन में होते हैं। Clear? All lie in the same plane, एक ही प्लेन पर होते हैं तीनों, देखे ही थे, तीनों का तीनों जो है वो हमारा एक ही प्लेन पर होता है, देखे थे ना। ये देखिए एक प्लेन है ना, ये प्लेन, इसी प्लेन पर, एक ही प्लेन पर आपका जो है ये आपका इंसिडेंट रे, रिफ्लेक्टेड रे और ये नॉर्मल, तीनों एक ही प्लेन पर है। ठीक है, दिस इज फर्स्ट लॉ। और second, second law of reflection, second law of reflection. बाहर बारिश होने लगी, कोई बात नहीं, पढ़ाई चलते रहेगी, छुट्टी नहीं होगी, है ना। चलिए सेकंड लॉ क्या है? The angle of reflection is always equal to the angle of incidence. कई बार हमने खेल खेल में आप लोगों को बता दिया पीछे, अब इसी को लिख लेना है। द एंगल ऑफ reflection है ना, एंगल ऑफ reflection क्या है? एंगल आर इज ऑलवेज, हमेशा एकदम अटूट सत्य है, is always equal to the angle of incidence. एक डिग्री का भी अंतर नहीं रहेगा, एकदम बराबर रहेगा। Angle of incidence that is angle I. Clear? तो ये दो लॉ हैं जो कि आपको याद रखने हैं। क्लियर?
आपके मन में एक सवाल आ रहा है, अच्छा क्या सवाल है ये भी हमको बता ही दीजिए। हम्म, सुन लिए, सुन लिए, अब मत बोलिए, अब चुप रहिए। क्या सवाल है इनका? सवाल है नॉर्मल रे ऑफ light के संबंध में। नॉर्मल रे ऑफ light नहीं सवाल करते ना तो भी हम बताते हैं, लेकिन ये बोलते बहुत हैं, दागेंगे ही सवाल। नॉर्मल रे ऑफ light में पूछ रहे हैं कि एंगल आई और एंगल आर क्या होता है। नॉर्मल रे ऑफ light जो होता है वो किसी भी mirror पर जो बनता है वो 90 डिग्री, किससे? इस सरफेस से, जो सरफेस है हमारा प्लेन mirror का, उससे 90 डिग्री पर यह नॉर्मल रे है। ठीक है, तो कह रहा है कि अगर नॉर्मल रे रहे तो नॉर्मल रे जो रहे, अगर इसी पर एक लाइन छोड़ दे, इसी नॉर्मल लाइन पर एक हम लाइन गिराएं, यानी ये हमारा इंसिडेंट रे हो नॉर्मल पर ही, और रिफ्लेक्टेड भी होगा। तो सर ये जो एंगल आई है is equal to angle R होगा, और that is equal to 90 degree होगा ना बुरबक, 90 डिग्री ना होगा। लाइन एंगल जो हम लोग खींचते हैं, जो एंगल आई और एंगल आर जो होता है वो किससे होता है ये याद करो, किससे होता है? नॉर्मल लाइन से। तो नॉर्मल लाइन भी तो यही ना है, तो एंगल कितना होगा? 0 डिग्री। ओ आप समझ में आ गया, वाह। तो नॉर्मल रे ऑफ light, यदि आप नॉर्मल पर ही कोई light अगर आपका इंसिडेंट करेगा परपेंडिकुलर में हमेशा, तो वहां पर एंगल क्या होगा? 0 डिग्री होगा, वो उसी रे में लौट जाएगा, इधर से जाएगा और इधर से ये लौट जाएगा। क्लियर? क्योंकि angle I is equal to angle R is equal to 0 degree, और इंसिडेंट रे और रिफ्लेक्टेड रे को हमेशा एंगल मेजरमेंट कहां से किया जाता है? नॉर्मल से। और नॉर्मल जो है वो बीच की दीवार है, है ना, एकदम ठीक 90 डिग्री पर आपका दीवार बनेगा, किस पर? प्लेन mirror या सरफेस जो है आपका उस पर। ओके, तो आप लोगों ने आज देखा Reflection of Light का फर्स्ट class, अब कल मिलेंगे। Thank you, welcome.